वही उत्तर प्रदेश में लोग सबाचुनाव रिजल्ट के बाद सियासी हलचल बढ़ गई है। उधर उत्तर प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी का टार्गेट 80 सीटे जीतने का था। लेकिन भारती जन्ता पार्टी इंडिया गड़ बंधन के सामने मात्र उत्तर प्रदेश में 33 सीटों पर ही काबिस हो पाई। वह इंडिया गड़ बंधन 45 सीटों पर काबिस हो पाई है। अयोध्या जैसी हॉट सीट भी बीजेपी नहीं बचा पाई। एंडिया और इंडिया गड़ बंधन के खेमे में मीटिंग का दौर जारी है। दोनों दल सरकार बनाने का दावा कर रहे हैं।